तो JBL Encore का review करने के बाद अपने को पता चला कि JBL का Extreme 3 भी आता है same pricing पर same vote RMS के साथ और दोनों ही outdoor speakers हैं कैसे लेकिन इसी का पता लगाने के लिए अपन गया online की यार इसको purchase करना है लेकिन अपने पास अंधव ऐसा तो है नहीं खोड़ा discount या कुछ offers मिल जाए तो मजा जाएगा तो यह मिला मुझे chroma पे जहां पे गनपती fast sale चल रही है जिसमें up to 55-55% discount मिल रहा है electronics पे और 10% on selected credit card और debit card और electronics का मतलब यह नहीं की सिर्फ speaker बजाने है mobile phones household item जो भी चाहिए electronic में आता है सबी पे तो यह sale 20 अगस्त से 11 सतंबर तक ही चल लिए तो मैंने सोचा क्यों ना purchase ही कर लिया जाए तो अपने को भी discount के साथ 12 महीने की no cost TMI मिल गई अब उन खुश हो गया और इसका link मैंने description box में दे दिया chroma वाला तो इसको बन box करते है चुरा आज बेड़े उड़ा दूगा अभी देखते हैं दो गत्ते जो नहीं ची है अपना speaker साइड में रखते हैं इसे हटाता हूं ड़ाने वाली है तो भी इधर नीचे एक box जिसको मैंने रिपैक किया टेस्ट करने के बाद यह नी बताना रिजिनल ब्लग पावर ब्रिक 60 वोट की वो भी टाइप सी नाइस एक जेबिल का पट्टा इसको गले में लटकाने के लिए बाहिसा बोटल ओपनर इन्हें पता है जहाँ यह बज़ेगा वहाँ चीह है समझ रहो एलेकसा स्टोप यह है वही और सबसे रीचे जादे स्ट्रीम 3 जिसका यह पट्टा लग गया है और यह बोटल खुलने वाला भी पर जो पीत है उनको तो मज़ा ही आ जाएगा खड़ा दू इसकी जो बिल्ट क्वालिटी है हम सब जानते हैं कि JBL मतलब प्रीमियम लेकिन अगर डिजाइन की बात करें तो मैं इसको डोलक का पूरी रातकाली कर देगा है लेकिन बैक टूथा डिजाइन ऊपर की साइड आपको दो पट्टे के लिए हुक मिलता है पट्टे के लिए यहाँ पे आपको कुछ फिजिकल की जिसमें यह वाली LED इल्यूमिनेटेड है फ्रेंट साइड पे जेबिल की ब्रेंडिंग मेजर पार्ट ग्रे बर्ट ओड़ा ओरेंजट नीचे का आपको बैटरी लेबल इंडिकेटर चार्जिंग पर भी दिखता है बोटम पर ग्रिप पैड हिले ना एंड एक्स्ट्रीम 3 की ब्रेंडिंग पोर्ट खोला यह बोला यूस्बी टाइप आप जो की फाइव वोल्ट तू बौलता है और यहां पर मिलते हैं आपको टॉटल चार ड्राइवर यह क्यों दिखाया मैंने चार्ड ड्राइवर में से दो हैं आपके ट्वीटर जो 25 वोट और एच यह हैं गयं 25 वोट और एप में और यह लेकिन कहीं कहीं 50 वोट आरेमेंस लिख रहा है लेकिन फोड़ी तो चार ड्राइवर है 25 वोटी इच 100 वोटी बन रहा है तो बजाते हैं फिर बेस की कमी लग रही है तो फोन चेंज करते हैं एंड्रोइड एकॉलाइजर वाला लेकिन उससे पहले यह आता है जे बिल अपने हर प्रोड़क्ट के साथ वोलता है वाइदावे लाउड तो की ओन करनी पड़ती है और देखो जेवियल की स्पीकर्स की एक खास बात मुझे लगती है कि दो फोन के साथ एक साथ कनेक्ट हो जाता है तो मतलब कि दोनों पर सीमलेस्ली स्वीच होता रहता है बजाते रहो बजाते हैं तो देखो एंड्रोइड में एकॉलाइजर का प्र प्रिक्वेंशी रेस्पोंड्स से रेस्पोंड करता है Do you know उसके बाद software is up-to-date और feedback tone मैंने on की हुई है मतलब यह तुनूं तुनूं जो करता है और थोड़ा deep knowledge वाले लोगों के लिए जो Bluetooth profile यह support करता है वो है A2DP 1.3 और AVRCP सही बोला मैंने AVRCP 1.6 support करता है इसका signal to noise ratio is 80 decibel और battery charging time तो मैं बताना भूल गया धाई गंटे में फुल चार्ज हो जाता है जो कि 60 वोट के charger और 10,000 mAh की बैटरी के हिसाब से सही है पर ऐसे powerbank भी इसको use कर सकते है तो अच चेक करते है इसको खोला लगाया फोन निकाला चलाया वाउ करता है काम यह तो तीन चार मस्तमस सेंपल बजाते है और फुल लेंथ के ड्राइव पे अपलोड करते है आपकी फर्माइश पे बजाओ तो देख वे सेंपल सुनने के बाद एक चीज तो पता चल गई होगी काफी लाॉड है काफी ड्राइभ कि परोशो के गह चल सेंपल नाइप करता है और देखो अगर को एक साथ कनेक्ट कर दिया तो फिर तो डिजेई ही बन जाएगा की बाकी बाधी आ कुछे कि भाई क्या चीज ले रहा है बट हाँ JBL ने पहले ही क्लियर कर दिया कि 53.5 हर्ट की लोवेश्ट फ्रिक्वेंसी सपोट करता है बट डीप बेस क्यों बोला यह समझ नहीं है तो इसका जो पर्जेज लिंक है वो डेस्क्रिप्शन बोक्स में दे रहा हूं और जो क्रोमा पर गनपती फैस चल रहा है इसमें पर्चेस करोगे तो डेविनेटली फायदे मिलने वाले और फायदे के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो क्योंकि थोड़ा और ज्यादा खुराफाती है और क